नमस्कार दोस्तो मैं हाजिर हूँ आज आपके लिए भहुत ही कारगर, भहुत ही सरल, भहुत ही अशान उपाई लेकर पतनी सम्मोहोनी यंत्र दोस्तो जिन पुरुसों की इस्त्रियां गमंडी हैं, कामचोर हैं, पती पर बिगडने वाली हैं, जगडालू सभाव की हैं उन पतियों के लिए यहां पर मैं एक ऐसी यंत्र लेकर आया हूँ, एक ऐसा यंत्र लेकर आया हूँ, कि जिस यंत्र के करने से, मादुरुगा की परतिष्ठा से, और मादुरुगा का आवान करने से, यहां पर आपको ऐसा जबर्दस कारगर उपाई मिलेगा, एक ऐसा सम् पतनी पर की जिससे आपकी पतनी वो आपके कहे अनुसार होगी आपके कहने में होगे तो दोस्तो इस नक्ष को आपने बनाना है किस प्रकार से किस विधी से आपने इसको बनाना है हम आपको यहाँ पर उसको रिखांकित करके बताते हैं आप इसे बनाईए इसको बनाने का तरीका है कि आप सबसे पहले इस परकार सीधी लाइन खेचेंगे फिर एक यहाँ और फिर एक यहाँ पर फिर एक यहाँ पर फिर एक ऐसे फिर ऐसे यह अमने 9 कोस्टक बनाने है दोस्तों बिल्कुल सीदे सीदे बनाने है अब इनमें हम नंबर भरेंगे जिन में नंबर चलेगा यहाँ पर 2 यहाँ पर 7 यहाँ पर 3 यहाँ पर 4 यहाँ पर 5 यहाँ पर 1 फिर यहाँ पर 4 फिर यहाँ पर 6 और यहां पर 10 अब दोस्तों यह हमारा यंत्र त्यार हो गया अब इस यंत्र को बनाने से पहले आपको कुछ नियम रहेंगे वो नियम क्या है नियम यह है कि सर पर्थम आपको सनान करके स्वयम को सुध कर लें सफेद कागच इस परकार से ले लें और इस यंत्र को हुब धूप दिप अगरबत्ती जरूर दिखाएं प्राण परतिष्ठा करें और फिर इसको यूज कैसे करना है इसको यूज करने के लिए दोस्तों आपको इस परकार से आपकी पतनी की कंगन या चूडियां चीहेंगी उस पर आपको जैसे मैंने बना रखा है पहले से ही मैंने इ इसके लावे के दुवारा आप इससे बांद कर लेंगे और बांध कर आप इस पर घुल बत्ती अगरrians दिखा कर एक मंतर बोलेंगे मंतर क्या रहेगा ओम नमो ममो पतनी सिरिम हिरिम सिरिम मा चामुंडे मा दुरुगे मम वशे कुरु कुरु स्वाहा दोस्तो इस मंतर को ऐसे बोलकर आप इसे साथ दिन के लिए साथ दिन के लिए अपनी अलमारी में या आपकी पतनी के कपड़ों में इसे चुपा कर रख दें पतनी को पता ना चले कि किस परकार से आप इस यंतर को बना रहे हैं उसे पिल्कुल भी बना कना लगे और ऐसे बांद करके आप इसे रख दीजिए साथ दिन तक जो मैंने मंतर आपको बताया है दोस्तों बस उस मंतर को आप चाप करते रहें उसे बोलते रहें आप खुद स्वयम चमतकार देखेंगे कि आपकी पतनी में हर रोज कुछ न कुछ चेंज होता रहेगा और आप स्वयम खुद आपकी वो पती भक्त हो जाएगी आप इस नक्ष को इस यंतर को पतनी सम्मोहन यंतर को आप स्विकार कीजिए ऐसे बनाएए और मेरे चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजिएगा और अगर आपको आपकी पतनी आपके हित में ही, आपके बस में रही, आपके कहने में रही तो आप मुझे हर-हर महादेव लिखकर मुझे कमेंट्स बॉक्स में जुरूर लिखिएगा दोस्तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस विधी का उप्योग करके आप अप